नमाशकार जैश्री कृष्णा मैं राकेश पाठेक आपको सिवानियस्तो चैनल में बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और आज आपको बताना शुरू करता हूँ, अभी तक मैं बता रहा था आपको किसी की कृंडली में दो ग्रहे अगर एक साथ हों तो कैसा फल मिलता है आज हम बात करेंगे कि किसी की कृंडली में अगर तीन ग्रहे साथ हों तो कैसा फल मिलता है तो आप भी अपने कुली देखे बैठिये और देखिये कि किस भाव में आपके तीन ग्रहे बैठे हुए हैं और उनका फल आपको क्या प्राप्त होगा तो पहला फल जो हम देखेंगे वो देखेंगे कि सूर्य और चंदरमा के साथ तीसरा ग्रहे अगर मिल जाता है मंगल मिल जाता है शनी मिल जाता है शुक्र मिल जाता है या ब्रस्वत मिल जाता है या गुरू मिल जाता है तो किस तरह के फल होते हैं तो सबसे पहले हम लोग आते हैं, अगर सूर्य, चंद्रमा और मंगल तीनों ग्रहे आपकी कुंडली में एक साथ हैं, तो क्या फ़ल मिलेगा, उसके लिए वो कहते हैं। बहादूर होता है, अखिल क्रियासू कुशले काम करने वाला होता है, सैस्तिते सूर्य शशीबहों में सब कामों में बहुत कुशल होता है। बैठे हैं, तो मनुष्य कैसा होता है, तो क्या फ़ल मिलते हैं, तो फ़ल मिलते हैं। ये क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं कि सूर्य चंदरबुद एक साथ हों तो मनुष्य तेजस्वी निपुन मती। बहुत तेजस्वी होता है, निपुन होता है। सूर्य चंद्र और ब्रस्पति साथ हो तब अगर ये तीन रह साथ हो आपकी गुंड़ी में तब क्या होता है कुरुद्धो माया निपुनों सेवा कुशलो विदेश गमन रता है मेगावी चपल मती सह सिते तहरक शशी जीवे ये बोलते हैं कुरुद्धो माया निपुन ऐस विदेश यात्रा का शौकीन होता है हमेशा, मिधावी होता है, चपल मती, चंचल मन का होता है, चंचल बुद्धी वाला होता है, ऐसा व्यक्ति, तो ऐसा व्यक्ति जिसकी कुंडली में सूर्य चंदर गुरू एक साथ हो, ऐसा विक्ति मनुश्य जो है वो को दी होगा माया कार्यों में निपुण होगा सेवा में कुशल होगा विदेश याट्रफा शौकीन होगा और मेधावी और चंछल बुद्धी वाला होगा जिसकी कुंडली में सूर्य चंद्र और शुक्र एक साथ हों वो कैसा विक्ति होगा या उसके फल कैसे मिलते हैं तो उसके बारों में शास्त्रों में लिखा है पर्धन हरने निपुने यानि सूर्य चंद्र और शुक्र अगर एक साथ हों तो मनुष्य दूसरों के धन को लेने में चतुर पर्धन हरने निपुने पर्धन मतलब दूसरों के धन को हरने वाला में निपुन होता है परदारश्थ अश्चय दूसरे की इस्त्री में अनुरुख्त मन वाला होता है शास्र निपुन अश्चय शास्त्रों में निपुन होता है ये इसके अंदर खास बात होती है कि सूर्य चंद्र चास्त्मा और शनी अगर एक सथege Jaar request यानि सूर चंद्रमा शनी एक सथ हों तो मनुष् कामी होता है काम वासना से युक्त होता है विवाद कुछ लो विवाद करने में चतुर होता है मूर्ख होता है पड़ तंत्र को दरिद्रश्चे दूसरों के अधीन रहने वाला होता है दरजद होता है ये इसमें खास बात होती है ज्यान अपना होता है कि सूर्य चंद्रमा औ तो यह थे हमारे तीन ग्रहों के आगे हम लोग पढ़ेंगे सुर्य मंगल के साथ त्री ग्रह होता है तो क्या होता है तब तक के लिए धन्यवाद जैश्री कृष्णा और इसके अलावा एक सूचना है कि आप में से जो लोग भी इस्ट्रोजी पढ़ने में या प्रेक्शन पढ़ने में या आपके अस्टक वर्क पढ़ने में इच्छुक हों वो अपना देगे नंबर पर संपर करके अन्रूल्मेंट करा सकते हैं धन्यवाद जैश्री कृष्णा